ये जो पोषक तत्व प्रबंधन की आप बात कर रहे थे अनिल जी, ये क्या चीज़ होती है, इसका क्या अर्थ होता है?
जी हाँ। किसान भाइयों, जिस प्रकार हमें संतुलित भोजन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार पेड़ पौधों को भी संतुलित भोजन की आवश्यकता होती है।
जी।
और ये संतुलित भोजन पेड़ पौधे मिट्टी से प्राप्त करते हैं।
जी।
अब मिट्टी में इनकी मात्रा कितनी उपलब्ध है और किस फ़सल को कितनी मात्रा की आवश्यकता है तो ये सारा हमें पेड़, मिट्टी परीक्षण से पता चलता है।
जैमिनी साहब, जो आपने ये जो पोषक तत्वों की बात की है तो ठीक है, लेकिन ये पोषक तत्व है कौन कौन से जिनकी आवश्यकता हमारी फ़सलों को होती है और वो मिट्टी में होने चाहिए, और मिट्टी में ही अगर वो नहीं है तो पौधों को नहीं मिल पाएँगे, इसके बारे में जरा बताएँ।
कुल सत्रह तत्व होते हैं जिनकी पेड़ पौधों को आवश्यकता होती है। ये सत्रह तत्व इनमें से होते हैं कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन।
अच्छा।
कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, इनको हम संघटक तत्व कहते हैं।
ठीक है।
ये हमें हवा और पानी से मुफ़्त में मिलते हैं।
जी।
ये इन्हें को हमें को देने, पेड़ पौधों को देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये हवा और पानी से आराम से मिल जाते हैं पर्याप्त मात्रा में पेड़ पौधों को।
जी।
इसके बाद प्रमुख पोषक तत्व आते हैं या मुख्य पोषक तत्व कहते हैं इन्हें। ये होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम।
अच्छा।
नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम का किसी भी पेड़ पौधे या फ़सलों के विकास और वृद्धि में बहुत ही अहम योगदान होता है। अगर इनकी कमी हो जाए तो पेड़ पौधे या कोई फ़सल अपना विकसित नहीं हो सकती और ना ही वो अपना उत्पादन दे पाएगी जितना दे सकती है।
विकसित नहीं हो सकते।
इसके बाद हमारे पास सेकेंडरी न्यूट्रिएंट या द्वितीयक पोषक तत्व आते हैं। ये होते हैं कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फ़र।
ठीक है।
नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश जो प्रमुख पोषक पोषक तत्व होते हैं, इनकी पेड़ पौधे को अत्यधिक मात्रा में आवश्यकता होती है, ज़्यादा मात्रा में आवश्यकता होती है, तो इसलिए इनको मुख्य पोषक तत्व कहते हैं।
ज़्यादा मात्रा में। ठीक है।
इसके बाद जो सेकेंडरी पोषक तत्व हैं या जिनको द्वितीयक पोषक तत्व कहते हैं या गौण पोषक तत्व कहते हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फ़र, तुलनात्मक रूप से इन पोषक तत्वों की पेड़ पौधे को कम मात्रा में आवश्यकता होती है।
सल्फ़र। कम आवश्यक।
इसके बाद हमारे सूक्ष्म पोषक तत्वों का नंबर आता है।
थर्ड कैटेगरी।
थर्ड कैटेगरी सूक्ष्म पोषक तत्व। सूक्ष्म पोषक तत्व वे होते हैं जिनकी पौधे को बहुत ही कम मात्रा में आवश्यकता होती है।
जी।
ये हमारे पास आठ होते हैं और इनके मैं आपको नाम बता देना चाहता हूँ। ये होते हैं जस्ता, लोहा, तांबा, मैंगनीज, बोरोन, मोलिब्डेनम और क्लोरीन, और एक अभी नया जुड़ गया, इसको निकल कहते हैं।
ठीक।
पर सामान्य तौर पे देखने में आया है कि मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस की कमी होती है इसकी प्रमुख पोषक तत्वों की।
ठीक है।
कहीं कहीं पोटाश की भी आवश्यकता पड़ती है और जिंक और लोहा, जस्ता और लोहा की अधिकतर जो सूक्ष्म पोषक तत्व हैं उनकी अधिकतर मिट्टियों में कमी पाई जाती है।
कमी पाई जाती।